हेलो हेलो फ्रेंड, स्वागत है मैं, मैं अपने आपके YouTube channel ITI campus and jobs में। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ट्रांसफार्मर के बारे में। जो दोस्तों ट्रांसफार्मर में से ऑयल सैंपलिंग कैसे निकाली जाती है। तो दोस्तों मैं एक 50 एम वी एक्समर के पास आपको लेके चलता हूँ। दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, यहाँ पर हम ऑयल सैंपल के वॉल्व के पास आ गए हैं। दोस्तों ये आउटलेट वॉल्व एक्समर में रहता है और दोस्तों यहाँ राइट साइड में रहता है। दोस्तों ये एक्समर है 50 M V एक्समर one thirty two two by thirty three K V का। दोस्तों ये एक्समर का हम Oil testing के लिए सैंपल लेने वाले हैं। तो दोस्तों ये सैंपल बाटल है जो आपको दिखाई दे रही है, Oil testing के लिए सैंपल बाटल। दोस्तों इसमें हम एक्समर का ऑयल निकालेंगे जिसको लैब में टेस्ट किया जाएगा। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये आउटलेट वॉल्व के जो भी यहाँ पर नट बोल्ट से यहाँ पर बंद है वॉल्व, इसे खोलना है। दोस्तों हम इसका वॉल्व खोलते हैं और जल्दी जल्दी हम वॉल्व खोल के आपको आगे की चीज़ें दिखाते हैं। दोस्तों आपने यदि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं आप कमेंट्स ज़रूर करिएगा। और इस विषय में आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिएगा। दोस्तों हम जल्दी जल्दी वॉल्व खोल लेते हैं और यहाँ पे दोस्तों देखिए स्पीड से काम चल रहा है वॉल्व खोलने के लिए। हम जल्दी ही वॉल्व खोल लेंगे। दोस्तों आप इलेक्ट्रिसिटी एक्समर और आईटीआई डिप्लोमा से रिलेटेड इलेक्ट्रिसिटी के क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कमेंट्स करके, मैं उनके जवाब बिल्कुल दूँगा। दोस्तों यहाँ पर लगभग लगभग हमारा आउटलेट वॉल्व खुल चुका है। अब दोस्तों हमें करना क्या है कि हमें ऑयल सैंपलिंग के लिए एक चाहिए आ, हमारे पास आ, जिसे बोलते हैं प्लेंच। प्लेंच चाहिएगा दोस्तों। उस प्लेंच को हम इस वॉल्व में कसेंगे, उसके बाद इसका वॉल्व हम खोलेंगे। दोस्तों अभी हमने वॉल्व का ढक्कन खोल दिया लेकिन वॉल्व नहीं घुमाया है तो हमारा ऑयल नहीं निकलेगा ट्रांसफार्मर के। अब दोस्तों हम इसमें कसेंगे प्लेंच। तो दोस्तों प्लेंच क्या होता है, एक पत्ती होती है जिसके अंदर आपको दिखेगा कि एक नलकी लगी रहेगी जिसकी सहायता से हम एक्समर में से ऑयल निकालेंगे। क्योंकि हम ऐसे ऑयल निकालेंगे तो ऑयल बहुत दूर तक जाएगा, इसलिए हम ये प्लेंज का यूज़ करेंगे। दोस्तों प्लेंज को हम जिस तरीके से हमने वॉल्व को खोला था उसी तरीके से प्लेंज को हम कसेंगे इसी वॉल्व के अंदर।
तो दोस्तों हम प्लेंज को कसते हैं और उसके बाद हम ऑयल सैंपल निकालेंगे। दोस्तों ऑयल सैंपल क्यों ज़रूरी होता है? क्योंकि ऑयल की टेस्टिंग होना ज़रूरी होती है, क्योंकि ये मंथली या फिर टू मंथ के अंदर हमें ऑयल सैम्पलिंग करना ज़रूरी होती है, क्योंकि ऑयल ख़राब हो गया तो हमारा बहुत महँगा ट्रांसफार्मर नष्ट हो जाएगा। और दोस्तों यह एक कुचालक ऑयल हो जैसे आपको ज्ञात है दोस्तों, लगभग लगभग हमारी फ्लेंज पूरी तरीके से तैयार हो गई है। दोस्तों अब हम निकालेंगे इसमें से ऑयल। तो ऑयल निकालने के लिए सबसे पहले हमें ऑयल सैंपल बॉटल को लाना पड़ेगा। तो ऑयल सैंपल बॉटल जैसा कि हमने आपको पहले दिखाया था, ऑयल सैंपल बॉटल कैसी रहती है, उसके अंदर ये नलकी को लगाना है। दोस्तों ऑयल सैंपल बॉटल क्या है, बहुत दिनों से रखी रहती है तो वो पूरी तरीके से साफ़ नहीं होती है। दोस्तों उसे साफ़ करने के लिए पहले हमें ऑयल का यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि पानी हम इसमें मिला नहीं सकते, क्योंकि पानी से इसकी हमारी ऑयल सैम्पलिंग टेस्टिंग में गड़बड़ी आ जाएगी। तो हम सबसे पहले इसको दो बार इस बॉटल में हम ऑयल भरेंगे और उसको खाली कर देंगे, तो उससे हमारी oil bottle sampling oil bottle साफ़ हो जाएगी। दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, अब वॉल्व को खोल दिया गया है और दोस्तों इसके दोनों वॉल्व को खोल दिया गया है, ऑयल सैंपल की बॉटल के दोनों वॉल्व को खोल दिया गया है और ऊपर एक्समर से भी जैसा आप देख रहे हैं घुमा रहा है, हमारा एक बंदा वॉल्व को घुमा रहा है। अब जैसे ही बॉटल भर जाएगी तो इसमें से ऊपर से ऑयल निकाल लेगा, क्योंकि हमने नीचे इसमें से प्लेंज की नल की ऑयल सैंपल बॉटल के अंदर लगा दी है।
अब दोस्तों तेज़ी से ऑयल सैम्पलिंग बॉटल भर चुकी है दोस्तों। दे, देखिए दोस्तों अब हम इसको क्या करेंगे, ऑयल सैंपल बॉटल को खाली कर लेंगे। दोस्तों इस प्लेंज की नलकी को खाली करा, ऊपर से वॉल्व बंद करा। अब इसके बाद इसको अच्छे से हिलाएंगे और ऐसे हिला हिला के इसके अंदर जो भी कचरा है उसे साफ़ करेंगे। और इसके बाद एक बार और हम इसको साफ़ करेंगे। इसके बाद पूरी तरीके से जब इसका ऑयल निकल जाएगा दो बार का, तो हम वापस प्लेंज की नलकी को इसके अंदर ऑयल सैंपल बाटल के अंदर लगा देंगे। और जैसे ही निकल जाएगा, अब देखिए दोस्तों पूरी तरीके से खाली हुआ है। हम प्लेंज के नलकी को वापस सैंपल बाटल में लगा दिया है। अब ये दोस्तों हमारा पूरी तरीके से भर गया है ऑयल, क्योंकि हमने वीडियो स्किप कर दिया था, पूरी तरीके से भर गया है ये। अब दोनों वॉल्व ऑयल ऑयल सैंपल के बाटल के और दोनों वॉल्व को बंद कर देंगे, क्योंकि इसके अंदर अब ऑयल हमें रखना है। और ऊपर एक्समर का वॉल्व भी बंद कर देंगे। दोस्तों अब पूरी तरीके से हमने एक्समर में से ऑयल सैंपल ले लिया है। अब इसकी जो प्रक्रिया है वही दोहरानी है जो हमने पहले दोहराई थी दोस्तों, क्योंकि हमें एक्समर की प्लेंज को निकालना है, इसके साथ ही हमें इसके वाल्व को भी बंद करना है, पूरी तरीके से पैक करना है जैसे कि पहले हमने किया था। तो सबसे पहले हमने बॉटल को निकाल लिया है बाहर। अब बॉटल को अच्छी तरीके से साफ़ कर कर इसके अंदर इस एक्समर का सीरियल नंबर लिखा जाएगा और आज की डेट लिखी जाएगी, इसका मेक लिखा जाएगा और इसको फिर ऑयल सैम्पलिंग टेस्ट लैब में भेज दिया जाएगा। अब दोस्तों हम प्लेंज को खोलते हैं, जल्दी जल्दी प्लेंज को खोल के वापस उसका ढक्कन लगाना है। तो दोस्तों लगभग लगभग हमारा प्लेंज खुल चुका है और इसको हम बाहर रख देंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, हमने प्लेंज को खोल लिया, पूरी तरीके से एक्जिमर के वॉल्व को कस दिया है। तो दोस्तों ऑयल सैंपल के लिए देखने।